Good morning kids, welcome back to our web classes. Kids, आज हमारी हिंदी की क्लास है और आज हम अपनी हिंदी की क्लास में तीन अक्षरों से बने शब्दों से बने वाक्यों को लिखने का अभ्यास करेंगे। यस, तो आप सब तैयार हैं मेरे साथ? तो आप अपनी हिंदी की बुक शब्द लेखन आओ पढ़ें सीखें और आगे बढ़े लेंगे और उस अपनी बुक को खोलेंगे। Page number three seven thirty seven open करेंगे। कौन सा पेज बेटा? Three seven thirty seven. तो यहाँ जो हमारा वाक्य है वो क्या है, पहले हम उसे पढ़ेंगे। भ र त भरत, स म झ समझ, स म झ समझ, क र कर, स ब क सबक, पढ़ पढ़। तो आप यहाँ पर एक चित्र भी देख रहे हैं जहाँ पर एक लड़की है और एक लड़का जो पढ़ रहा है। जो ये लड़का है बेटा, उसका नाम क्या है? भरत। तो ये जो लड़की है वो उनको समझा रही है। क्या समझा रही है? भरत समझ समझ कर सबक पढ़, क्योंकि वो पढ़ रहे हैं तो वो उनको समझा रही हैं कि आप समझ समझ कर सबक पढ़ना। यस, तो हम भी अपना राइटिंग वर्क स्टार्ट करते हैं। तो अपनी पेंसिल को पकड़ेंगे। यस, फर्स्ट लाइन आपकी डॉटेड लाइन है, ये आप, आप ट्रेस कर लेंगे। ओके किड्स, हम आप नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन से वर्क स्टार्ट करते हैं। तो सेकंड लाइन जो कि ब्लू लाइन है, आप उस पर पेंसिल रखेंगे और यहाँ लिखेंगे भ, भ र त। क्या हुआ बेटा? भरत। यस, स म झ। यस, समझ, भरत समझ। और अगला शब्द भी क्या है हमारा? समझ। तो उसके लिए भी हम स म झ समझ, भरत समझ समझ कर, क र कर, सबक, स ब, क, सबक। यस, पढ़, प, ढ़, पढ़, पूर्ण विराम। यस, अब अपनी अगली लाइन लिखेंगे। सेम यही लाइन कॉपी करनी है बेटा, बट बोलते हुए भ, र, त, भरत, स, म, झ, समझ। यस, अगला शब्द स, म, झ, समझ, क, र, कर, सबक, स, ब, क, सबक, पढ़, प, ढ़, पढ़। यस, तो मैम ने आपको ये टू लाइन बेटा लिख करके दिखाए हैं। अब आप अपनी फुल पेज पर यही वाक्य बराबर लिखते रहेंगे। भरत समझ समझ कर सबक पढ़। हर लाइन पर आपको लिखना है, साथ साथ बोलना भी है। बोलने से क्या होगा बेटा, आपको बार बार शब्द की पहचान होगी। पहचान करने से आपकी रीडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी बेटा। यस, आप फुल पेज वर्क करने के बाद आप इसका पिक लेंगे और मैम को सेंड करेंगे। ओके बेटा, thank you, bye bye, take care.